दूसरों की मदद करने से मतलब यह नहीं कि हम अपना काम छोड़कर दूसरों की मदद करने लग जाएं। ऐसी मदद प्रत्येक व्यक्ति ज़्यादा समय तक नहीं कर पाता, यह व्यवहारिक भी नहीं होता। परंतु जीवन में हम कुछ ऐसा काम करें जिससे हमें भी लाभ हो और दूसरों को भी, या फिर अपना काम करते करते दूसरों की भलाई का भी ध्यान रखें। ऐसे काम ही सर्वोत्तम होते हैं। ऐसा काम करने से मन में सुकून और सकारात्मकता बनी रहती है। हम एक बेहतर इंसान बनते हैं और हमारी अच्छाई अनगिनत रूप में लौटकर हमारे पास आती है। कहा भी जाता है, कर भला तो हो भला। आइए अपने शिशु को यही बात समझाएं एक प्रेरक कहानी के द्वारा।
कहानी का शीर्षक है bhalai ka karya. एक आदमी ने एक पेंटर को बुलाया अपने घर और अपनी नाव दिखाकर कहा, इसको पेंट कर दो। उस पेंटर ने पेंट ले उस नाव को पेंट कर दिया लाल रंग से, जैसा कि नाव का मालिक चाहता था। फिर पेंटर ने अपने पैसे लिए और चला गया। अगले दिन पेंटर के घर पर वह नाव का मालिक पहुंच गया और उसने एक बहुत बड़ी धनराशि का चेक दिया। पेंटर आश्चर्यचकित हो गया और पूछा, ये किस बात के इतने पैसे? मेरे पैसे तो आपने कल ही दे दिए थे। मालिक ने कहा, ये पेंट का पैसा नहीं है, बल्कि ये उस नाव में जो छेद था उसको रिपेयर करने का पैसा है। पेंटर ने कहा, अरे साहब, वो तो एक छोटा सा छेद था, सो मैंने बंद कर दिया। उस छोटे से छेद के लिए इतना पैसा मुझे ठीक नहीं लग रहा। मालिक ने कहा, दोस्त तुम मेरी बात समझे नहीं। अच्छा, मैं विस्तार से बताता हूँ। जब मैंने तुम्हें पेंट के लिए कहा तो जल्दबाजी में मैं तुम्हें ये बताना ही भूल गया कि नाव में एक छेद है, उसे रिपेयर कर देना। और जब पेंट सूख गया तो मेरे दोनों बच्चे उस नाव को समुद्र में लेकर नौकायन के लिए निकल गए। मैं उस वक्त घर पर नहीं था, लेकिन जब लौट कर आया और अपनी पत्नी से यह सुना कि बच्चे नाव को लेकर नौकायन पर निकल गए हैं तो मैं बदहवास हो गया, क्योंकि मुझे याद आया कि नाव में तो छेद है। मैं गिरता पड़ता भागा उस तरफ जिधर मेरे प्यारे बच्चे गए थे, लेकिन थोड़ी दूर पर ही मुझे मेरे प्यारे बच्चे दिख गए जो सकुशल वापस आ रहे थे। अब मेरी खुशी और प्रसन्नता का आलम तुम समझ सकते हो। फिर मैंने छेद चेक किया तो पता चला मुझे बिना बताए तुम उसे रिपेयर कर चुके हो। तो मेरे दोस्त, उस महान कार्य के लिए तो ये पैसे भी बहुत थोड़े हैं। मेरी औकात ही नहीं कि उस कार्य के बदले तुम्हें ठीक ठाक पैसे दे पाऊँ।
जीवन में bhalai ka karya जब मौका लगे हमेशा कर देना चाहिए, भले ही वो छोटा सा कार्य ही क्यों ना हो, क्योंकि कभी-कभी वो छोटा सा कार्य भी किसी के लिए बहुत अमूल्य हो सकता है। सभी मित्रों का जिन्होंने हमारी ज़िंदगी की नाव कभी भी रिपेयर की है, उन्हें हार्दिक धन्यवाद। और सदैव हम भी प्रयत्नशील रहें कि हम भी किसी की नाव रिपेयर करने के लिए हमेशा तत्पर रहें।